प्रियंका चौधरी को किचन में अकेला काम करते देख आखिर अब्दू ने कौन सी बात पूछ ली जिसका जवाद देते हुए प्रियंका ने कह दी ये बात तो चलिए दोस्तों बताते हैं आपको क्या है ये पूरी खबर बिग बॉस के घर में अंकित गुपता का एविक्शन हुआ उसी दिन अब्दू रोजिक की एंट्री हुई जिहां दोस्तों अब्दू रोजिक घर में वापसी कर चुके हैं और इस बार जो है अब्दू रोजिक के तेवर बदले हुए नजर आ रहे हैं जैसे कि घर से जाने से पहले अब्दू रोजिक मंडिली के काफी ज़दा खास मेंबर थे इन फैक्ट वो साजिद और निमृत के साथ काफी अच्छा बॉंड शेयर करते थे वापस आने के बाद अब्दू रोजिक के जो तेवर है वो इन दोनों के साथ कुछ अच्छे नहीं लग रहे ये बाद साजिद और निमृत दोनों ने ही नोटिस की जिसके बाद उन्होंने ये बात कंफरेंट भी की लेकिन अब्दू ने इस बात को मानने से इनकार कर दिया इसके साथ ही उन्होंने जो जवाब दिये निमृत और साजिद को वो कमाल के थे अब ऐसे में बाते ये भी सामने आ रही है जैसा कि लाइफ फीर्ड में दिखाया जा रहा है कि अब्दू रोजिक जो है वो निमृत और साजिद से दूरी बनाने के बाद प्रियंका से दोस्ती कर रहे हैं प्रियंका से उनकी दोस्ती पहले भी काफी अच्छी थी लेकिन सिर्फ मंडली के साथ बैठने से उनके साथ उनकी बाते सुनकर प्रियंका के लिए उनकी दिमाग में काफी गलत खयाल आ चुके थे जिस बात को अंकित गुपता ने भी घर से बाहर आने के बाद इंटर्वियू में बोला उनका कहना है कि अब्दूरोजिक जो है वो काफी ज्यादा प्यॉर हार्ट इंसान है इस वजह से वो जिस लोगों के बीच में थे कभी-कभी ऐसा होता है कि हम उन लोगों की बातों में आ जाते हैं और ये चीज बहुत नॉर्मल है अगर ऐसा हमारे साथ होता तो वो भी नॉर्मल ही था लेकिन दोस्तों घर में जब ये शुरुवात में आये थी तो प्रियंका से इनकी बांडिंग काफी पसंद की जा रही थी लेकिन मंडली के साथ बैटने उठने के बाद ये जो चीज थी वो काफी बदल गई लेकिन अब एक बार फिर जब अब्दुरोजिक घर में आये हैं बाहर की हवा लेने के बाद सारी चीज़े जानने के बाद तो अब प्रियंका के साथ उनकी बांडिंग लोगों को फिर से पसंद आ रही है प्रियंका के कफी ज्यादा क्लोज होते दिखाई दे रहे हैं अब अब ऐसे में जब प्रियंका अकेले काम कर रही थी किचन में तो अब्दुरोजिक जा पहुँचे उनके साथ बीबी एंथम गाने लगे उसके बाद जिब वो दोनों गुन गुनाने लगे तो किचन का काम करके प्रियंका जाने लगी जिसके बाद अब्दुरोजिक ने पूछा तुम ठीक होना प्रियंका क्या कर रही हो जिसके जवाब में प्रयांका ने कहा मैं बिल्कुल ठीक हूँ पहले से बहुत बढ़िया हूँ और मैं अब अपना मेक अप करने जा रही हूँ दोस्तों आपको बता दे कि अब्दुरोजिक इस बात का ख्यास ख्याल रख रहे हैं कि प्रयांका जो है वो खुश रहे क्योंकि अंकित के जाने के बाद वो काफी अकेली हो गई है इस बात का अब्दुरोजिक काफी ख्याल रख रहे हैं वैल आपको बता दे कि ऐसा सिर्फ वो प्रियांका के साथ पहली बार करते नजर नहीं आए है, इन फैक्ट घर में अगर कोई भी अकेला होता है या उदास होता है, तो अब्दुरोजिक जट से उनके पास चले जाते हैं, ये बात सच ही है कहीं न कहीं के बिग बॉस 16 में सच में अब्दुरोजिक ज़ेसी परस्नालिटी किसी की नहीं है, अब्दुरोजिक घर में हर किसी के चहरे पर स्माइल लाने में काफी ज़्यादा काम करते हैं, इस वज़ह से उनको लोग बहुत पसंद करते हैं, झाल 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 झाल